Hello everyone, this is Shashank Singh and welcome back to my YouTube channel IAS Point best way of learning. दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है IAS point के यूट्यूब चैनल पर। आज प्रतिदिन की तरह हम लोग आज भी the Hindu editorial का एनालिसिस करेंगे, कौन-कौन से एडिटोरियल्स आए हैं और वो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या-क्या एडिटोरियल इंपॉर्टेंट हैं, वो सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो लेक्चर में डिटेल्ड में एनालिसिस करेंगे, उसका विश्लेषण करेंगे। तो जो लोग नए हैं, आज पहली बार the Hindu editorial की वीडियो IAS point के यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं, या जो बच्चे आईएएस, आईपीएस यानी UPSC की तैयारी हिंदी माध्यम से कर रहे हैं, हिंदी मीडियम से कर रहे हैं, तो उनके लिए एक बड़ी चुनौती रहती है। उनके मन में एक बड़ा ये प्रश्न रहता है कि हम कौन सा न्यूज़पेपर पढ़ें और मुझे तो the Hindu newspaper पढ़ना आता नहीं क्योंकि इंग्लिश उतनी अच्छी है नहीं। तो दोस्तों, जो लोग ये सोचते हैं, जिनके पास ये सारी समस्याएं हैं, उनको बिल्कुल घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि IAS point आपके साथ है और IAS point आपको उस तरीके से पढ़ाएगा और वो तरीका बताएगा कि कैसे न्यूज़पेपर को पढ़ना है, कैसे वर्ड टू वर्ड उसका विश्लेषण करना है, जिससे आपको भी न्यूज़पेपर the Hindu समझ में आए और आप भी अपनी तैयारी को सुगम और सहज बना सकें। तो दोस्तों, बिना देरी किए आज हम शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और एक पॉजिटिव स्पिरिट के साथ, एक मोटिवेशनल कोट्स के साथ। तो देखते हैं कि आज का मोटिवेशनल कोट्स क्या है और वो आपसे क्या कहता है। आज का मोटिवेशनल कोट्स है, आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जैसा कि लिखा हुआ है कि जो हर दिन कोशिश करता है वो एक ना एक दिन मंजिल तक जरूर पहुंच जाता है। जो हर दिन कोशिश करता है, यानी कि जो अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, हम किसी भी चीज़ की, किसी भी कंपटीशन की अगर हम तैयारी करते हैं या हम स्कूलिंग ही कर रहे हैं, जब तक हम डेली डे बाय डे अपना हम स्टडी नहीं करेंगे, डे बाय डे हम प्रिपेयर नहीं होंगे, हमारा जो एम है, हमारा जो गोल है, हमारा जो मंजिल है, हमारा जो लक्ष्य है, वहाँ तक हम नहीं पहुँच पाएंगे। इसलिए अगर हमें अपना लक्ष्य हासिल करना है, हमें अपनी मंजिल तक पहुंचना है, तो उसके लिए सबसे पहली बात क्या है कि कंटिन्यूटी होनी चाहिए। प्रतिदिन हमें थोड़ा ही सही, धीरे ही सही, लेकिन निरंतरता बनाए रखनी चाहिए। अगर आप लगातार चलते रहेंगे ना, जो है खरगोश की चाल से कछुए की ही चाल से, जैसा कि खरगोश और कछुए की कहानी तो आपने सुना ही होगा, तो अगर ना खरगोश की चाल से चल पा रहे हैं तो कछुए की ही चाल से चलते रहो और आपको एक न एक दिन मनचाही मंजिल आपको प्राप्त ही हो जाएगी। तो जो हर दिन कोशिश करता है वो एक ना एक दिन अपनी मनचाही मंजिल तक पहुंच ही जाता है। तो दोस्तों ये रही आज का मोटिवेशनल कोट्स और इसी पॉजिटिव स्पिरिट के साथ आज के सेशन की हम लोग शुरुआत करने चल रहे हैं। दोस्तों जो भी लोग इस सेशन को देख रहे हैं वो अपने फ्रेंड के साथ, अपनी फ्रेंड सर्किल में जो कॉलीग्स उनके UPSC की, स्टेट पीएससी की, बैंकिंग की, एसएससी की एंड अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके साथ इस सेशन को शेयर करना मत भूलें। व्हाट्सएप पर शेयर करें, फेसबुक पर शेयर करें, टेलीग्राम पर शेयर करें, जिससे कि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की the Hindu वोकैब। आज कौन-कौन सी वोकैब हमको नोट डाउन करनी है, तो कॉपी और पेन लेकर के रेडी हो जाइए, अदरवाइज आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो आइए स्टार्टिंग करते हैं कि कौन-कौन सी वोकैब आई हैं, और जब तक हमें वोकैब नहीं पता रहेगा तब तक हमें क्या है कि एनालिसिस करने में एडिटोरियल का थोड़ा बहुत डिफिकल्टी होगी, क्योंकि जब हमें वर्ड मीनिंग पता रहती है तो उसका हम हिंदी ट्रांसलेट बड़े अच्छे से कर लेते हैं, आसानी तरीके से कर लेते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला वर्ड है आपका इम्परेटिव्स। इम्परेटिव्स का मतलब होता है अनिवार्यताएं। Second word is chiding. Chiding का मतलब होता है किसी को तिरस्कृत किए बिना या तिरस्कृत करना, बुरा कहना, ये होता है chiding. Next word is vulnerabilities, यानी कि इसका जो मीनिंग होगा हिंदी वो होता है कमजोरियों या कमजोरी। Next word is endorsement. Endorsement का मतलब है समर्थन, किसी का सपोर्ट करना, किसी के सपोर्ट में कुछ बोलना, या किसी को, आ, किसी का सपोर्ट करते हुए हम कुछ कह रहे हैं तो वहाँ इंडोर्समेंट शब्द का यूज किया जाएगा। नेक्स्ट वर्ड आपका है ऑब्वियस ट्रस्टवर्दी सब्सटीट्यूट। इसका मतलब होता है अस्पष्ट भरोसेमंद विकल्प। तो दोस्तों ये आप, आपके फर्स्ट स्लाइड है। फर्स्ट स्लाइड में आपके पांच वर्ड हैं। पहला वर्ड है इम्परेटिव्स, जिसका मतलब होता है अनिवार्यताओं। Second word is chiding. Chiding का मतलब होता है तिरस्कृत करना या बुरा कहना। थर्ड वर्ड इज वल्नरेबिलिटीज, इसका मतलब होता है कमजोरियों। फोर्थ वर्ड इज इंडोर्समेंट, जिसका मतलब होता है समर्थन। And next word is obvious trustworthy substitute, इसका मतलब होता है अस्पष्ट भरोसेमंद विकल्प। तो ये रही आपकी पहली स्लाइड। पहली स्लाइड का आप लोग फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे कि हम नेक्स्ट स्लाइड की ओर मूव कर सकें और फटाफट वर्ड मीनिंग तैयार कर सकें। दोस्तों जब भी आप इस वर्ड मीनिंग को पढ़िएगा तो जोर जोर पढ़िएगा, साउंड में पढ़िएगा, जिससे कि क्या होगा, जब आप इसको रीड करेंगे, जब आप इसको पढ़ेंगे, पढ़ते हुए लिखेंगे, तो ये कहीं ना कहीं आपके माइंड में सेटअप हो जाएगा। और जो मनुष्य का माइंड होता है बड़ा सबकॉन्शियस होता है। फिर जब हमें कभी इस वर्ड से रिलेटेड थ्योरी या फिर कोई पोस्ट या कोई एडिटोरियल से रीड करते रहेंगे ना, तो हमें आसानी से याद आ जाएगा, हाँ इम्परेटिव्स का मतलब तो अनिवार्यता होती है, इसको मैंने कहीं पढ़ा था। तो फटाफट हो गया दोस्तों। चलिए नेक्स्ट स्लाइड की ओर मूव करते हैं। और अगला वर्ड है रिलक्टेंस। इसका मतलब होता है अनिच्छा। Next word is unnerve. Unnerve का मतलब होता है तसल्ली लेना। अगला वर्ड है रिकम्बिनेंट। रिकम्बिनेंट मतलब होता है पुनः संयोजक। Next word is hurriedly. Hurriedly का मतलब होता है बड़ी शीघ्रता से, तेजी से, उतावलेपन से। Next word is substantial. Substantial का मतलब होता है संतोषजनक, संतुष्टिजनक। तो ये रही आपकी दूसरी स्लाइड। दूसरी स्लाइड का भी आप लोग फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे कि हम एडिटोरियल की ओर मूव कर सकें। और जितने भी लोग दोस्तों इस लाइव सेशन को देख रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, सभी लोग लाइक बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। अगर आप भी UPSC की तैयारी करते हैं और आप भी चाहते हैं कि आपको भी निःशुल्क फ्री रूप से UPSC से रिलेटेड स्टडी मटेरियल्स मिले, तो आप IAS point के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, IAS point के व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप क्लासेस पाना चाहते हैं फ्री में, तो आप IAS point के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना है, जिससे कि IAS point के यूट्यूब चैनल पर अपलोड होने वाली वीडियो की फर्स्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों ये हुआ आपका the Hindu vocab. अब हम आगे बढ़ते हैं एडिटोरियल्स की ओर और देखते हैं कि आज कौन-कौन से एडिटोरियल्स आए हुए हैं और क्या-क्या हमें रीड करना है। जी हाँ दोस्तों, तो ये रहा एडिटोरियल्स का पेज और सबसे पहला एडिटोरियल्स जो आया है वो है mixed signals. Pandemic imperatives require diversifications of supplies but protectionism is no answer. ये मिक्स्ड सिग्नल यानी कि मिली भगत जिसको हम कह सकते हैं, उसको लेकर के एडिटोरियल है कि जो पैंडेमिक इम्परेटिव्स है, जो इसकी अनिवार्यताएं हैं, ये क्या रिक्वायर करती हैं, diversifications of supplies but protectionism is no answer. लेकिन जो प्रोटेक्शनिज्म है ये कोई आंसर नहीं दे रहा है, इसकी तरफ से कोई भी रिप्लाई नहीं आ रही है। तो इस एडिटोरियल का जब डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे तो इस एडिटोरियल में क्या कुछ लिखा गया है, क्या कुछ कहा गया है, उस अच्छे से हमको समझ में आ जाएगा दोस्तों।
सेकेंड एडिटोरियल है आपका a false conflation between duties and rights. जो ड्यूटीज़ हैं और जो राइट्स हैं, जो कर्तव्य हैं, जो अधिकार हैं, उसको लेकर के जो दोनों के बीच में एक फॉल्स कन्फ्लेशन है, जो एक गलत, आ, कह सकते हैं कन्वर्सेशन है, गलत धारणा है, वो क्या इम्पैक्ट, किसको इम्पैक्ट कर रहा है, जो ड्यूटीज़ हैं और जो राइट्स हैं उनको इम्पैक्ट कर रहा है। जैसा कि नीचे लिखा हुआ है कि allowing, allowing the language of fundamental duties to subsume political debates would hit the moral principles of the republic. जो अलाउइंग यानी कि जो अनुमति देना, कौन सी अनुमति देना, लैंग्वेज ऑफ फंडामेंटल्स, जो हमारी मौलिक भाषा है उसको किसमें अनुमति दे, आ, किसमें अनुमति देना, टू सबस्यूम पॉलिटिकल डिबेट्स, जो पॉलिटिकल राजनीतिक डिबेट्स होती हैं उसमें इसका यूज करने की अनुमति देने से क्या होगा, would hit the moral principle, जो हमारी मूल सिद्धांत हैं ऑफ the Republic, गणतंत्र के, उनको क्या करेगा, हिट करेगा, ठेस पहुंचाएगा। यानी कि इस एडिटोरियल में ये कहा गया है कि जो हमारी मौलिक भाषा है, जो हमारे मौलिक कर्तव्य हैं, जो हमारी मौलिक ड्यूटी है, उसको पॉलिटिकल डिबेट्स में हिस्सेदारी देना, उसके बीच में लाना, ये हमारी जो principle of the republic, moral principle है, यानी कि मूल सिद्धांत है, उसको नुकसान पहुंचाएगा। क्या कुछ है डिटेल्ड में एनालिसिस करने पे पता चलेगा। ये एडिटोरियल, आ, इंपॉर्टेंट है। Next editorial is a thorn in Pakistan Bangladesh relations. ये पाकिस्तान और बांग्लादेश के रिलेशंस को लेकर के है कि उन दोनों देशों का रिलेशंस कैसा है, कैसा चल रहा है, कैसा होना चाहिए, इस बारे में कुछ इस एडिटोरियल में कहा गया है। आईआर की दृष्टि से ये थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एक नज़र इस पे आप लोग दे लीजिएगा। फाइव डिकेड्स, डिकेड्स मतलब होता है दशक, पाँच दशक after Bangladesh victory in 1971 an apology from Islamabad for events of the period is overdue. यानी कि पाँच दशक हो गए बांग्लादेश को पाकिस्तान से अलग हुए, लेकिन अभी बांग्लादेश अलग देश है और पाकिस्तान अलग है, दोनों को अलग हुए, एक दूसरे से भिन्न हुए पाँच दशक हो गए, बट अभी भी इस्लामाबाद की तरफ से जो उनका अपोलॉजी इवेंट था ये अभी भी ओवरड्यू है। Next editorial is securing the young, यानी कि ये एडिटोरियल्स, आ, जैसे लिखा हुआ है सिक्योर, किसी चीज़ को सुरक्षा देना, किसको सुरक्षा देना, यंग जो युवा हैं उनको सिक्योर करना, उनको सुरक्षा देना है। India must accelerate efforts to increase vaccine supply for booster and for children. इसको वैक्सीन को लेकर के कुछ कहा गया है इसमें, क्या बूस्टर के लिए क्या कहा गया है या जो एडल्ट्स हैं उनके लिए क्या कहा गया है।
वो सारी चीज़ें डिटेल्ड एनालिसिस में हम लोग पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा कि क्या कुछ कहा गया है। आइए हम डिटेल्ड एनालिसिस करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सिक्योरिंग द यंग, इसी एडिटोरियल से हम स्टार्ट कर देते हैं, बाकी के जो बचेंगे उसको हम बाद में कर लेते हैं। सिक्योरिंग द यंग यानी कि युवाओं की सुरक्षा को लेकर के ये एडिटोरियल से है, जो कि जब युवा सुरक्षित रहेगा तभी तो युवा पढ़ेगा, और जब युवा पढ़ेगा तो हमारा देश आगे बढ़ेगा, शिक्षित होगा। जब शिक्षित होगा तो उसको समझ में आएगा कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या उचित है, क्या अनुचित है, कौन से, अ, वर्क करने से एडवांटेज है और कौन सा वर्क नहीं करेंगे तो डिसएडवांटेज है। ये सारी चीज़ें जब हम सुरक्षित रहेंगे, सुरक्षित होकर के अध्ययन करेंगे तभी हमें पता चलेगा। इसलिए सिक्योरिटी यानी कि health is very necessary for younger, youngsters. Securing the young, India must accelerate efforts, यानी कि एक्सेलरेट करना है, कौन से, किसको एक्सेलरेट करना है, टू एफर्ट्स को, यानी अपने प्रयासों को, इंडिया को, भारत को अपने प्रयासों को और तेजी लाना चाहिए, अपने प्रयासों को और बढ़ाना चाहिए, प्रयासों में और वृद्धि लानी चाहिए। टू इंक्रीज, कौन से प्रयासों में, अब आगे है कि कौन से प्रयासों में। देखो जब आप पढ़ोगे और प्रश्न खुद से करोगे, यानी जब क्वेश्चन खुद से करोगे ना, तो उसका आंसर आपको मिल जाएगा। यही ट्रिक है एडिटोरियल एनालिसिस की। जब आप एडिटोरियल का एनालिसिस करेंगे ना, न्यूज़पेपर पढ़िए तो खुद से ही क्वेश्चन कीजिए और खुद से ही उसका आंसर इस न्यूज़पेपर मिल जाएगा। जैसे अब बोलो कैसे, तो अब दिखाते हैं आपको। इंडिया मस्ट एक्सेलरेट एफर्ट्स। अब जैसे हम इंडिया मस्ट एक्सेलरेट तक देख लें कि इंडिया को यानी कि भारत को तेज करना चाहिए। क्या तेज करना चाहिए? एफर्ट्स, अपने प्रयासों को। अब कैसे प्रयासों को तेज करना चाहिए, आगे बता रहा है, to increase vaccine supply. Vaccine supply के प्रयास को इंडिया को और तेज करना चाहिए। किसके लिए? अब आगे प्रश्न आ रहा है कि किसके लिए, तो आगे लिखा हुआ है for boosters and for children, यानी जिनको बूस्टर डोज देनी है उनके लिए, और जो बच्चे हैं, जो चिल्ड्रंस हैं, अभी जिनको डोजेज नहीं लगी हैं उनके लिए इंडिया को अपने प्रयासों में और एक्सेलरेशन लाना चाहिए और वृद्धि लाना चाहिए, ऐसा कुछ कहा गया है। तो दोस्तों हमें आशा है कि इस टाइप से जब आप पढ़ेंगे ना तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा और आपका एडिटोरियल का जो एनालिसिस होगा काफ़ी अच्छे से हो जाएगा और आपकी तैयारी भी एकदम लल्लन टाप तरीके से चलने लगेगी। तो फटाफट लाइक बटन पे प्रेस कीजिए और इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। किसी को कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट किया कीजिए। हम आपके कमेंट का वेट करते हैं ताकि हम आपकी समस्याओं का समाधान कर सकें। आइए आगे बढ़ते हैं और क्या कुछ लिखा गया है अच्छे से इसको पढ़ते हैं। जहां कहीं भी आपको प्रॉब्लम्स हो आप निसंकोच पूछिए, हम लोग आपकी हेल्प पूरी तरीके से करेंगे।
The Pune based Serum Institute of India SII has said that it will be ready with vaccines for children in the next 6 months. यानी कि जो पुणे में स्थित है Serum Institute of India has said, उन्होंने कहा that it will be ready with vaccines for children in the next 6 month, यानी वो अगले 6 महीने में बच्चों के लिए वैक्सीन के लिए रेडी हो जाएगा, तैयार हो जाएगा। This follows claims earlier this year that it will be ready, uh, with the vaccines. यह सुनिश्चित करता है या क्लेम करता है इसके पहले इस साल में कि that it will be ready, यह तैयार हो जाएगा with the vaccine Covax for adults by October. यानी कि ये अगले साल में ही कहा गया था कि अक्टूबर तक बच्चों के लिए ये वैक्सीन तैयार हो जाएगी। जो एडल्ट्स हैं, एडल्ट्स को हम कोवैक्सीन लगा देंगे, कोवैक्स लग जाएगा इसी अक्टूबर तक। बट लेकिन so far no approval has been forthcoming from the drug controller general of India. जो डीसीजी हैं यानी कि drugs controller general of India के हैं, इनकी तरफ से अभी तक कोई भी अप्रूवल नहीं आया है। कोवैक्स इज एस आई आई यानी कि Serum Institute of India's brand name for Novax, Novavax, sorry Novavax. जो कोवोवैक्स है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया का जो ब्रांड है वो Novavax, the recombinant nano particle protein based vaccine. जैसा कि मैंने आपको बताया था, रिकम्बिनेंट का मतलब होता है पुनः संयोजक। तो किसका पुनः संयोजक है? ये nano particle protein based vaccine है। जो नोवावैक्स वैक्सीन बन रही है बच्चों के लिए, चिल्ड्रंस के लिए, ये रिकम्बिनेंट है किसका? Nano particle protein based vaccine का, जो कि developed by the US based Novavax INC, जो कि तैयार डेवलप किया गया किसके द्वारा? जो यूएस बेस्ड नोवावैक्स इंक्लूसिव है उसके द्वारा ये तैयार किया गया है। And this will be an important vaccine to watch out for because it will be roll out from the S S I I stable and this will be an important, और यह महत्वपूर्ण होगा वैक्सीन, और यह महत्वपूर्ण वैक्सीन होगी टू वॉच आउट देखने के लिए, for because it will roll out from the Serum Institute of India stable. यह सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की स्टेबिलिटी को दर्शाएगी, उसको दिखाएगी कि ये कितना यूजफुल हो रही है। इस वैक्सीन से पता चल जाएगा कि इसका शोध कैसा, इसका जो डेवलपमेंट है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया का कितना यूजफुल है, कितना इम्पैक्ट डालता है Which as of today has made at, अगर हम आज के डेटा के हिसाब से चलें, has made at least 90% of the 1.3 billion vaccines that have found their way into the arms of Indians. जैसा कि इसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है, अगर हम आज के डेटा के हिसाब से देखें तो 1.3 बिलियंस लोग में से 90% लोगों ने वैक्सीन अपने भुजाओं में लगवा लिया है। आर्म्स ऑफ इंडियंस, भारतीयों की भुजाओं में 90% लोगों ने सेकंड यानी कि वैक्सीन 90% लोगों तक की भुजाओं में लग चुकी है। While Covaxin by Bharat Biotech was hurriedly approved by Indian authorities. Authorities जो है, इंडिया अथॉरिटीज़ है, इसने भारत बायोटेक की वैक्सीन जो कोवैक्सीन है इसको बड़ी शीघ्रता से, बड़े उतावलेपन से ही अप्रूव्ड कर दिया था। लेकिन अभी तक जो ये Nova vaccine, uh, Serum Institute of India के द्वारा बनाया जा रहा है, इस पर कोई भी अप्रूवल नहीं आया है। जबकि भारत बायोटेक की जो भी वैक्सीन थी कोवैक्सीन, उसको बहुत जल्दी, ह्यूरिडली का मतलब होता है, हरिडली का मतलब होता है कि बड़ी शीघ्रता से, उतावलेपन से अप्रूवल देना। It has unfortunately, it has unfortunately not been able to scale up rapidly enough to make a substantial contribution to India's vaccination program. जबकि क्या है, यह दुर्भाग्य है, it has unfortunately not been able to escape, यह दुर्भाग्य है कि इसके योग्य नहीं है, to scale up rapidly enough to make a substantial contribution, कि यह पर्याप्त संतुष्टि, पर्याप्त संतुलन, पर्याप्त भागीदारी बना सके। कौन सी वैक्सीन? कोवैक्सीन। अगर आप भी वैक्सीन लगवाए होंगे तो देखे होंगे कि ज़्यादातर लोगों को जो वैक्सीन लगी है वो कोविशील्ड ही लगी है। कोविशील्ड किसके द्वारा डेवलप किया गया है, ये Current Affairs का भी क्वेश्चन बन सकता है और आपसे पूछा भी जा सकता है। तो कोविशील्ड दोस्तों सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा डेवलप किया गया है, जबकि कोवैक्सीन भारत बायोटेक के द्वारा डेवलप किया गया है। और जो चिल्ड्रंस के लिए वैक्सीन बना रही है वो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ही बना रही है, नोवावैक्स। ओके, तो ये याद करके रखिएगा। India has now inoculated 80% of its adults with at least one dose, यानी कि इनोकुलेटेड का मतलब होता है वैक्सीनेटेड, यानी टीकाकरण हो गया है। कितने का? 80% एडल्ट्स जो हैं उनका टीकाकरण हो चुका है with at least one dose, कम से कम वो एक डोज तो लगवा ही चुके हैं 80% जो वयस्क हैं, एडल्ट्स का मतलब जो वयस्क हैं। And given that many have already been exposed to the virus, और बहुत सारे लोगों ने वायरस को क्या किया है, एक्सपोज्ड कर दिया, डिफीट कर दिया है। This number in itself is a fairly creditable achievement. यह जो नंबर है 80% जो परसेंटेज है, ये एक अचीवमेंट है, फेयरली क्रेडिटेबल है, यानी कि एक क्रेडिट लेने वाला अचीवमेंट है। Even though it is short of the government initial claim of fully inoculating all adults by the year end, जबकि यह गवर्नमेंट का छोटा सा प्रयास है, उसने ये क्लेम किया था कि इसी साल के अंतिम तक हमारे द्वारा हमारी ये कोशिश है कि ऑल एडल्ट्स को इनोकुलेटिंग कर दिया जाएगा, यानी कि वैक्सीनेशन, वैक्सीनेटिंग कर दिया जाएगा, वैक्सीन लग जाएगी सभी एडल्ट्स को इसी साल के आखिरी महीने तक, बाय द ईयर एंड, इसी साल के आखिरी तक सभी को, सभी वयस्कों को वैक्सीन लग जाएगी, ऐसा गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया था, ऐसा कुछ क्लेम किया गया था। तो दोस्तों ये आपका फर्स्ट पैराग्राफ कंप्लीट हुआ। इसमें अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है then you can ask, no doubts, be, we will help you. Next paragraph is however Omicron. जैसा कि आपको पता है कि अभी एक न्यू वेरिएंट आया है जिसे हम लोग ओमिक्रॉन के नाम से जानते हैं। अभी इंडिया में इसका जो ओमिक्रॉन के मरीज़ हैं, आ, मैंने न्यूज़ देखा था तो उसमें 46 के अराउंड हो चुके हैं और डे बाय डे 1 2 3 4 यानी कि इंक्रीज ही हो रहे हैं। तो इस सिचुएशंस में हम लोगों को बहुत केयर रहने की ज़रूरत है। घर से कहीं बाहर निकलें तो मास्क लगा करके ही निकलना है। जो भी प्रिकॉशंस हम लोग कोविड पेंडेमिक में, अ, बरत रहे थे, ले रहे थे, टेकअप कर रहे थे, वो सारी, अ, प्रिकॉशंस को अभी भी टेकअप करना है। ऐसा कुछ नहीं है कि कोविड चला गया है, अभी भी है। तो वो चीज़ें सबके सहयोग से, परस्पर सहभागिता से और सावधानी बरत करके ही डिफीट की जा सकती हैं। हाउएवर, हालांकि ओमिक्रॉन हैज़ कॉम्प्लिकेटेड मैटर्स, जो ओमिक्रॉन वेरिएंट आया है ये एक प्रकार से बोल सकते हैं कि बहुत जटिल मैटर है, कॉम्प्लिकेटेड मैटर्स है। Said to be the most infectious of all variant, ऐसा कहा जाता है कि और ज़्यादा ये इन्फेक्शनकारी है और ज़्यादा ये प्रभावकारी है, इन्फेक्टियस ऑफ ऑल वेरिएंट्स, जितने भी वेरिएंट्स आए उनसे कहीं अधिक ज़्यादा ये इफेक्टिवनेस है, प्रभावकारी है। हेल्थ एक्सपर्ट, ऐसा कौन कह रहा है? ऐसा हम नहीं कह रहे हैं। ऐसा कौन कह रहा है कि हेल्थ एक्सपर्ट कह रहे हैं इन सेवरल कंट्रीज, भिन्न भिन्न देशों के जो स्वास्थ्य विवे-, विशेषज्ञ हैं, हेल्थ एक्सपर्ट हैं, वो ऐसा कह रहे हैं। आर वार्निंग, और ये चेतावनी दे रहे हैं, ऑफ ए टिडल वेव। टिडल के वेव का मतलब होता है बहुत जहरीली इसका वेव हो, बहुत जहरीला इसका प्रभाव हो, of infections over the year end, इस साल के अंत तक, as well, as well as in the first quarter of 2022, यानी 2022 की जो तिमाही रहेगी, यानी मान तिमाही का मतलब ये है कि जैसे कि अपना तीसरा अप्रैल मई तक या मार्च अप्रैल तक ये हो जाएगा और ये जहरीले रूप में रहेगा और इसका भीषण रूप रहेगा। Because the variant contains several mutations that allow the virus to escape antibodies, क्योंकि इसके जो वेरिएंट कंटेंट्स हैं ये सेवरल म्यूटेशंस हैं जो अलाउ करते हैं कि virus virus to escape antibodies, कि जो अपनी जो वायरस है एंटीबॉडीज को एस्केप करते हैं। The forecast is that several in spite of being vaccinated. The forecast, forecast मतलब भविष्यवाणी, is that several, ऐसी भविष्यवाणी है कि ये जो हमारी एंटीबायोटिक लगी हुई यानी कि जो हम वायरस लिए, जो हम टीकाकरण करवाएं, वैक्सीनेशन करवाए हैं, फिर भी ये हमको हो सकता है क्योंकि इसका जो ये जो वेरिएंट है ये सभी वेरिएंट से डिफरेंट है। In spite of being vaccinated, अगर आप वैक्सीनेटेड हैं फिर भी आपको हो सकता है, ऐसा नहीं कि आप सेकेंड डोज कंप्लीट कर चुके हैं आपको नहीं हो सकता, ऐसा नहीं सोचना है। May likely experience break, breakthrough infections or reinfections, यानी कि आपको ये अनुभव होगा कि कैसे इन्फेक्शन होता है, कैसे री इन्फेक्शन होता है, ये सारी चीज़ें इस वेरिएंट में हो सकती हैं, इसलिए आपको बच के रहना है, बहुत ज़्यादा फुल फ्री होकर के घूमना नहीं है। Seen this way this also bodes harm for children as many have resumed. Seen this way, ऐसा देखा जा रहा है, this also bodes harm for children, यह बच्चों के लिए भी हार्मफुल हो सकता है, नुकसानदायी हो सकता है। क्यों? As many have resumed schooling in person and क्योंकि बहुत सारे लोगों ने स्कूली शिक्षा चालू कर दी है। इनवाइटेबल कॉन्ग्रेटेशन यानी कि सभाएं हो रही हैं, make them targets for infection, जो सभाएं जो रैलियां हो रही हैं, बच्चों के स्कूल खुल गए हैं क्योंकि उसमें जो है लोग गेट टुगेदर हो रहे हैं, तो इससे क्या है कि ये टारगेट यानी इन्फेक्शन के टारगेट को बढ़ाने के लिए हो सकता है कि यानी कि इन्फेक्शन बढ़ सकता है, अगर ऐसा कुछ ऐसा चलता ही रहा तो इन्फेक्शन बढ़ सकता है। India is yet to approve vaccines for children and is reportedly deliberating on trial data submitted by Bharat Biotech on test, uh, test, uh, test done on children. India is yet to approve. India ने अभी तक मंजूरी, भारत ने अभी तक मंजूरी नहीं दी है वैक्सीन फॉर चिल्ड्रेन, बच्चों के वैक्सीन लगाने के लिए। एंड is reportedly deliberating, और अभी उस पर क्या कर रही है, डिस्कस कर रही है ऑन ट्रायल डाटा, जो कि ट्रायल डाटा सबमिट किया गया था भारत बायोटेक के द्वारा, जो कि बच्चों के ऊपर ये वैक्सीन लगा करके टेस्ट किया गया था, वो टेस्ट डाटा भारत बायोटेक के द्वारा भारतीय भारत सरकार को सौंपा गया है और अभी उसने मंजूरी नहीं दिया है, अभी उस पर डिलिबरेटिंग कर रही है, यानी कि बहस कर रही है, विचार कर रही है कि क्या करना है क्या नहीं करना है।
The technical committee also has not authorized boosters and the argument ostensibly is that does, uh, doses must be prioritized for adults who have not yet been, who have not yet been inoculated. The technical committee जो है, जो तकनीकी स-, समिति है, also has not authorized, वो भी, उसने भी आज, वो ऑथराइज्ड नहीं है, अ, फॉर बूस्टर डोज, यानी बूस्टर डोज के लिए वो भी ऑथराइज्ड नहीं है, उसने भी परमिशन नहीं पाया है या नहीं दिया है। And the argument ostensibly is that dose, doses must be prioritise, यानी कि वो बहस कर रही है, इस पे आर्ग्यूमेंट कर रही है कि हमारी जो प्रायोरिटी है वो ये है कि जो एडल्ट्स अभी तक वैक्सीनेटेड नहीं है, not yet been inoculated, जो अभी तक इनोकुलेटेड वैक्सीनेटेड नहीं है, हमारी प्रायोरिटी, प्रायोरिटी ये है कि उन एडल्ट्स को पहले वैक्सीनेटेड किया जाए, इनोकुलेटेड किया जाए, उसके बाद ही हम बूस्टर के बारे में प्लानिंग करेंगे। जैसा कि इसके पहले भी जब मैंने एडिटोरियल से, अ, डिस्कशन किया था तो उसमें भी ये कहा गया था कि बूस्टर डोज पहले नेसेसरी है कि पहले सभी को, अ, सेकेंड डोज मिल जाए, वो इम्पोर्टेंट है। तो मैंने उसमें भी ये एनालिसिस किया, करके बताया था कि क्या कह रही है गवर्नमेंट कि हमारे लिए भी प्रायोरिटी क्या है कि सभी को वैक्सीन मिले, मुफ्त वैक्सीन मिले, इसके बाद हम बूस्टर डोज के बारे में विचार करेंगे। सेवरल न्यू वैक्सीन्स, कुछ नई वैक्सीन्स जैसे ZyCoV D, Gennova, Sputnik V, Corbevax were to have been available, वो भी उपलब्ध है by now as per the centre's estimate in September. सितंबर से ही ये सारी वैक्सीन्स भी अवेलेबल हैं। And some of them are also testing versions in children, और उसमें से कुछ ने अपनी वैक्सीन को बच्चों के ऊपर टेस्ट भी किया। But as the experience with Covaxin so, लेकिन जो भी एक्सपीरियंस कोवैक्सीन के साथ दिखाई दिया था, it is one thing, uh, to test and develop, यह एक बहुत ज़रूरी चीज़ है टू टेस्ट करने की और डेवलप करने की अ वैक्सीन एंड क्वाइट, अपनी जो इंडिया की जो वैक्सीन है, यानी कि जो भारत बायोटेक के द्वारा डेवलप की गई है कोवैक्सीन है, उसको डेवलप करने की और उसको टेस्ट करने का एक अच्छा इनिशिएटिव हो सकता है। And quite another to and other to scale up quickly, और दूसरी जो वैक्सीन है उसको क्विकली स्केल अप कर देनी चाहिए। The government must accelerate efforts to Covax supply, government को क्या करना चाहिए, अपने प्रयासों को कोवैक्सीन सप्लाई में यानी कि वैक्सीनेशन सप्लाई में वृद्धि लानी चाहिए, अपने प्रयासों को और तेज करना चाहिए। तो ये रहा आपका पहला एडिटोरियल का एनालिसिस दोस्तों। इस एडिटोरियल में जो भी आपको नहीं समझ में आएगा आप निसंकोच पूछ सकते हैं।
हम आपकी समस्याओं का समाधान जरूर करेंगे। आप, हमारी कोशिश है कि आपको पूरा पूरा समझ में आए। नेक्स्ट एडिटोरियल आपका है मिक्स्ड सिग्नल्स। जैसा कि आपको मैंने बताया था कि पैंडेमिक इंपरेटिव्स रिक्वायर, पैंडेमिक की जो अनिवार्यता है वो किस पे रिक्वायर करती है, डाइवर्सिफिकेशन यानी विविधताओं ऑफ सप्लाईज, यानी कि जो सप्लाई है किसकी, but protectionism is no answer, लेकिन जो अपना संरक्षणवाद है वो एकदम खामोश है, उसकी तरफ से कोई भी प्रतिक्रिया नहीं है। At a time that India is looking, एक ऐसा समय जब इंडिया इज लुकिंग, इंडिया देख रहा है, to impress upon the world, पूरे वर्ल्ड को इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा है, that it is strongly positioned as well as willing and able to become a more reliable, reliable supply chain partner for them than China has been proven in recent time. यानी कि एक ऐसा समय जब इंडिया अपनी छवि, अ, दुनिया भर में अपना एक स्ट्रांग पोजीशन के रूप में अपनी छवि स्थापित कर रहा है, एंड बिकम, और क्या बन रहा है, a more reliable supply chain partner, यानी कि और सुविधाजनक सप्लाई चेन पार्टनर के रूप में अपने आप को स्थापित कर रहा है, स्थापित करने के लिए प्रयास कर रहा है। तो ये चाइना को दिखा रहा है कि हम आपसे कमज़ोर नहीं हैं, हमारा भी सप्लाई चेन जो, आ, आ, सप्लाई चेन जो पार्टनर का स्किल है, जो तरीका है, वो भी डेवलप हो रहा है। ऐसा कुछ कहा गया है अभी हाल फिलहाल में जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं, यानी कि जो विदेशी मंत्री हैं, विदेश मंत्री हैं मिनिस्टर एस जयशंकर जी के द्वारा ये ट्यूसडे को कहा गया था। About globalizations are worth taking note of, यानी कि ये ग्लोबल, अ, ग्लोबलाइजेशंस के, अ, जब इस पे डिस्कस हो रहा था तो उस विषय में इन्होंने कहा था। The pandemic experiences creates a case for shorter supply chains with more national capacities, he said. उन्होंने कहा कि पैंडेमिक से क्या हुआ है कि बड़ी-बड़ी कंट्रियां जिनकी सप्लाई चेन बहुत ज़्यादा थी वो भी छोटी हो गई, शॉर्टर सप्लाई चेन्स हो गई हैं। बिफोर चीडिंग ग्लोबलाइजेशंस गुरु, अ, गुरुज, यानी कि जो ग्लोबलाइजेशंस के गुरु हैं उनको उनकी निंदा किए बिना ही इस पे for advocating open markets without acknowledging geopolitical motivations, जो भू राजनीतिक, अ, एक्टिविटीज़ है उस पर बिना जो ग्लोबलाइजेशंस के जो वैश्विक मुद्दे के गुरुज का, गुरु हैं, अपने आप को गुरु समझते हैं, उनको एड्रेस करते हुए, उनको वकालत करते हुए उन्होंने ऐसा कहा कि हम ओपन मार्केट पे, अ, वर्क कर रहे हैं विदाउट एक्नॉलेजिंग, अ, जियोपॉलिटिकल मोटिवेशंस।
That he cited the example, फिर उन्होंने एक एग्जाम्पल रखा of India's health care supply chain, Bharat की जो हेल्थ केयर सप्लाई चेन है, वल्नरेबिलिटीज बीइंग एक्सपोज्ड, वल्नरेबिलिटीज का मतलब होता है कमजोरियों को, being exposed after the onset of COVID nineteen make, जो कोविड नाइन्टीन का ये जो पीरियड था इसमें हमारी जो चुनौतियां थी, जो कमजोरियां थीं और जो हमारी हेल्थ केयर सप्लाई चेन थी, वो सारे सब कुछ स्पष्ट हो गया। Make it clear his broader message was aimed to China, यानी उनका एक स्पष्ट मैसेज था किसके अगेंस्ट, चाइना के लिए। On whom India relied to much more critical pharma and health care imports and continues to run up large trade deficits with, यानी कि इंडिया हेल्थ केयर सिस्टम में स्ट्रांग हो रही है और अपनी फार्मा सेक्टर में अपनी सप्लाई भी जैसा बढ़ा रही है। जैसा कि आपने देखा होगा वैक्सीन के मामले में इंडिया ने डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के लिए बहुत कुछ हेल्प किया है। Tapping, tapping the receding global sentiment for China, ये जो चाइना की जो भावना है उसका दोहन करते हुए, and the dangerous about depending on limited, किसी के ऊपर निर्भर नहीं रहना चाहिए। Even if hugely efficient supply chains is a sensible ploy gaining resonance. Earlier this month, इस मंथ के स्टार्टिंग में ऑस्ट्रेलिया स्पेशल इनवे, जो ऑस्ट्रेलिया के विशेष दूत हैं to India, Tony, Tony Abbott accused, Tony Abbott जो इंडिया में आए थे, जो इस मंथ के स्टार्टिंग में, जो कि विशेष दूत हैं, उन्होंने ये कहा कि चाइना एक्यूज्ड, आरोप लगाया चाइना पर, एक्यूज्ड का मतलब होता है आरोप लगाना, ऑफ वेपनाइजिंग ट्रेड, यानी कि हथियार के व्यापार के मामले में उन्होंने आरोप लगाया और कहा लूजिंग इट्स क्रेडिबिलिटी, यानी कि लूज, लूजिंग कर रहा है, अपना गिरा रहा है। क्या गिरा रहा है चाइना? क्रेडिबिलिटी, जो उसकी विश्वसनीय, विश्वसनीयता है उसको गिरा रहा है। एंड ब्लॉकिंग ट्रेड फ्लोज, और अपने जो उसके व्यापार के रास्ते हैं उसको बंद कर रहा है। That Mister Abbott a former Australian prime minister, जो कि वही मिस्टर एबॉट वो ऑस्ट्रेलिया के पूर्व प्रधानमंत्री थे, हु हैड हिमसेल्फ साइंड, जिन्होंने स्वयं साइन किया था। किस पे साइन किया था? A free trade pact with China, कि चाइना के साथ हमारा जो मुक्त फ्री व्यापार समझौता है, इन्होंने खुद साइन किया था। लेकिन अब यही खुद कह रहे हैं कि चाइना जो है हथियार के मामले में अब, अ, समझौता कर रहा है, व्यापार कर रहा है और अपनी जो उसकी विश्वसनीयता है उसको ब्लॉक कर रहा है, गिरा रहा है और अपना व्यापार का जो समझौता है उसको बंद कर रहा है। अब वही कह रहे हैं कि जिन्होंने इस पे साइन किया था, अब वो क्या कर रहे हैं, is now pushing hard, hard for a trade deal with India. अब वो इंडिया के साथ कड़ी मेहनत कर रहे हैं कि इंडिया के साथ हमारा व्यापार पे डील हो, ट्रेड पे डील हो, ऑन ऑब्वियस ट्रस्टवर्दी सब्सटीट्यूट। जैसा कि मैंने अभी वोकैब में लिखाया था कि ऑब्वियस ट्रस्टवर्दी सब्सटीट्यूट का मतलब होता है स्पष्ट भरोसेमंद विकल्प, यानी कि अब वो भारत के साथ ये चीज़ें, अ, खोज रहे हैं for global supply chains as is an admirable endorsement of official aid, कि हमारी जो ग्लोबल सप्लाई चेन्स है वो बढ़े और जो हमारा प्रयास है वो इंडोर्समेंट यानी समर्थन का है वो हमेशा रहे ऑफिशियल, अ, रूप से, ऐसा कुछ उनके द्वारा किया जा रहा है। तो दोस्तों आज के इस एडिटोरियल एनालिसिस में इतना ही। कल हम फिर मिलेंगे एक नए एडिटोरियल के साथ। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और अपनी तैयारी को सुगम सहज तरीके से चलाते रहिए। जो भी समस्याएं होंगी, जो भी परेशानियां होंगी, जो भी डाउट्स होंगे, आप कमेंट बॉक्स में IAS point के इंस्टाग्राम चैनल के जरिए मैसेज करके अपना दूर करवा सकते हैं। टीम IAS point आपके लिए रेडी है। तो दोस्तों थैंक यू सो मच।